Hello friends, welcome back to the channel knowledge bhai ji. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता है, हम डेली इम्पोर्टेंट एमसीक्यू को कवर करते हैं। आज भी हम आप सभी के लिए और कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं। साथ ही आज हम इस video में सेक्शन को भी कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं क्या क्वेश्चन है। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पहले से ही पता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। क्या है सबसे पहला कि CrPC का इन सभी में से कौन सी सेक्शन है जो बात करती है सबऑर्डिनेट ऑफ असिस्टेंट सेशन जज के बारे में। अगर आपने इन सभी में से जितने भी यहाँ पर सेक्शन मेंशन की गई है, अगर आपने वो सभी सेक्शन पढ़ी है जहाँ पर बात की गई है, इन सभी में से किसी भी एक में बात की गई है सबऑर्डिनेट ऑफ सेशन जज के बारे में, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपके पास इसका जवाब ज़रूर होगा। मैं बता देता हूँ, सबऑर्डिनेट ऑफ सेशन जज के बारे में बात की गई है section 10 के अंदर। तो इसका जो सेकंड है वो बिल्कुल सही जवाब है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्या कह रहा है ये कि सब, अ, असिस्टेंट सेशन जज will be grant how much type of maximum imprisonment, यानी कि यहाँ पर बात की गई है कि जो असिस्टेंट सेशन जज के बारे में बताया गया है, अ, जो कि सबऑर्डिनेट होते हैं किसके, सेशन जज, अ, एडिशनल सेशन जज और, अ, सेशन जज के, उनके पास कितनी मैक्सिमम पावर है कि वो कितने साल तक की इम्प्रिजमेंट यानी कि सज़ा दे सकते हैं। तो उनके पास मैक्सिमम पावर है कि वो 10 साल तक की सज़ा दे सकते हैं। तो इसका जो थर्ड है वो बिल्कुल सही जवाब है। अब हम बात करते हैं हमारे अगले इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। तो मैं आप सभी से एक चीज़ और ये कहना चाहता हूँ, अगर जब भी मैं किसी क्वेश्चन को रीड करता हूँ और आपको उसका जवाब पहले से ही पता है तो आप video को पॉज करके कमेंट कीजिएगा ताकि आपकी रिवीजन होती रहे और आप जो है अच्छे से चीज़ों को याद कर पाएँ। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन कि हायरार्की क्या है उन ऑफिसर्स की, किन ऑफिसर्स की, कोर्ट ऑफ सेशन के। तो यहाँ पर मैंने ऑप्शन दिए हैं, इनके अनुसार आपको देखना है क्या हायरार्की है। पहले ऑप्शन में बात की गई है डिस्ट्रिक्ट जज, यानी कि डिस्ट्रिक्ट जज को हम क्या कहते हैं, सेशन जज भी कहते हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज, और उसके बाद है असिस्टेंट सेशन जज। इसी तरीके से ये हायरार्की यहाँ पर आगे पीछे यहाँ पर मैंने की हुई है, आपको पता लगाना है कि कौन सी इसकी सही हायरार्की है। तो अगर आपको इसका जवाब पता है तो ठीक है, नहीं तो मैं बता देता हूँ जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है।
अब हम बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन क्या है कि if an urgent application is come to the district जज और सेशन जज, यानी कि सेशन और डिस्ट्रिक्ट जज के समक्ष अगर कोई भी अर्जेंट एप्लीकेशन आती है और उस समय पर ना ही एडिशनल सेशन जज अवेलेबल है, ना ही असिस्टेंट सेशन जज अवेलेबल है, तो ऐसे में किसके पास पावर है इस तरीके की अर्जेंट एप्लीकेशन को डिस्पोज करने की? क्योंकि सबसे पहले बात करते हैं, कोई भी काम आता है वो आता है डिस्ट्रिक्ट जज के पास, डिस्ट्रिक्ट जज यानी कि सेशन जज के पास, सेशन जज के पास, इसे हम सेशन जज भी लिख लेते हैं, सेशन जज के पास। उसके बाद वो जैसे ही वो काम आएगा, ये काम का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाएगा निचली जो कोर्ट है उनको, यानी कि ये कर दिया जाएगा एडिशनल सेशन जज को, सेशन जज को। फिर यहाँ पर आगे इसे कर दिया जाएगा, यहाँ इसको भी कर दिया जाएगा और इसको भी, यानी कि जो असिस्टेंट हमारे सेशन जज है उनको भी जो भी काम आता है, कोई केस आता है, उनका डिस्ट्रीब्यूशन करने की पावर यहाँ पर सेशन जज और डिस्ट्रिक्ट जज के पास होती है। अब लेकिन यहाँ पर क्या क्वेश्चन बन रहा है, इस केस में ना तो एडिशनल सेशन जज अवेलेबल है, ना ही असिस्टेंट सेशन जज अवेलेबल है, तो इसकी ऐसे में कौन इस एप्लीकेशन को डिस्पोज ऑफ करेगा, कौन सुनेगा? तो इसके लिए हमें सेक्शन 10 के सब सेक्शन 3 को समझना होगा। अगर आपने सेक्शन 10 अच्छे से पढ़ी है तो आपको इसका जवाब ज़रूर पता होगा। क्या कहता है वो? आ, पहले तो इसका जवाब हम आपको दे देते हैं, उसके बाद हम आज हम सेक्शन 10 को डिटेल में समझेंगे कि क्या-क्या चीज़ें उसमें बात की गई है। इसका जो जवाब है वो है सीजीएम, यानी कि इसके बाद अगली पावर किसके पास आ जाती है, सीजीएम के पास। अब हम बात करते हैं हमारे आज के इम्पोर्टेंट सेक्शन के बारे में, जो CRPC का सेक्शन 10 है, जो बात करता है सबऑर्डिनेशन ऑफ असिस्टेंट सेशन जज, कि असिस्टेंट सेशन जज किसके सबऑर्डिनेट हैं। तो जितने भी असिस्टेंट सेशन जज हैं वो सबऑर्डिनेट होते हैं सेशन जज के, और जो सेशन जज होते हैं उनके पास पूर्ण जुरिडिक्शन होता है, यानी कि जो भी काम आता है वो उन्हीं के पास आता है। उसके बाद आगे डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जो कि सबसेक्शन 2 में कहा गया है कि जितने भी सेशन जज होंगे समय समय पर क्या बनाएंगे, रूल बनाएंगे कंसिस्टेंटली विद दिस कोड, इस कोड के अनुसार, and distribute the business among assistant session जज। क्योंकि एडिशनल और सेशन जज इन दोनों के पास सेम पावर होती है। और यहाँ पर जब बिजनेस डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है तो यहाँ पर ये बिजनेस डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है असिस्टेंट सेशन जज के पास और आ, कुछ जो है डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाता है एडिशनल सेशन जज के पास। अब बात करते हैं इसके सबसेक्शन थ्री के बारे में। ये क्या कह रहा है? ये केवल इतना कह रहा है कि कोई भी अर्जेंट एप्लीकेशन आ रही है सेशन जज के पास, ना तो सेशन जज अवेलेबल है, ना एडिशनल सेशन जज अवेलेबल है, ना असिस्टेंट सेशन जज अवेलेबल है, तो ऐसे में कौन उसे डिस्पोज ऑफ करेगा? तो ऐसे में पावर दी गई है सीजीएम के पास, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास। साथ ही लास्ट लाइन में स्पेसिफिकली मेंशन कर दिया गया है कि जितने भी जज या जितने भी मजिस्ट्रेट जिनका जुरिस्डिक्शन है डील करने का इस तरीके की एप्लीकेशन को, उन सभी के पास सारी पावर होगी उस एप्लीकेशन को डिस्पोज ऑफ करने के लिए। तो ये काफ़ी छोटा सेक्शन था लेकिन इम्पोर्टेंट सेक्शन है। इसमें जो है थर्ड जो इसका कॉलम है इससे क्वेश्चन जो है ज़रूर पूछा जाता है, या आपसे सब हेडिंग में पूछ लिया जाएगा कि सब असिस्टेंट सेशन जज के बारे में सेक्शन किस सेक्शन में डिफाइन किया गया है, कहाँ पर आ, बात की गई है कि जो है एडिशनल सेशन वो जो सेशन जज है वो किस तरीके से और किसको जो है अपने बिजनेस का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो ये कुछ क्वेश्चन जो है बन जाते हैं। तो I hope आपको आज की मेरी वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक कीजिए और फिर मिलेंगे एक न्यू लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।